हमने भले ही उलुओं की मुर्खता का पार्याय मान रखा है मगर यह सच है कि पक्षियों की यह पर जाती दुनिया के कुछ सबसे वधिमान जीवों में से एक है जो दीन की अपेच्छा रात में बेहतर देख सकता है हम इनसानों की स्रवन सीमा से दस उनी धीमी आवाज को भी सुन सकता है कई तरह के हानिकारक कीरों का सिकार करने के कारण उसे प्रकृति का सफाई कर्मी भी कहा जाता है दुनिया के कई देशों में उलु को ग्यान का परतिक कहा गया है युनान की पौरानी कथाओं के अंसर बुद्धी की देवी एथेन उल्लू का रूप धरकर पिच्वी पड़ाती है और लोगों को बुद्धी का वर्दान देती है हमारे पुरानों में से देवी लच्मी के पवितर वाहन का दर्जा दिया गया है